नमस्कार, Chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। संयुक्त अरब अमीरात में बीते सोमवार मुख्य अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे सहित तीन तेल टैंकरों को निशाना बनाया गया। इस हमले में दो भारतीय नागरिक समेत तीन लोगों की मौत हो गई। यह हमला ड्रोन से किया गया था और इस हमले की जिम्मेदारी houthi विद्रोहियों द्वारा ली गई। houthi विद्रोही yemen से संबंधित हैं और yemen अरब प्रायद्वीप के दक्षिणी कोने पर स्थित है। yemen के पश्चिम में लाल सागर, दक्षिण में अदन की खाड़ी, उत्तर में सऊदी अरब, पश्चिम में ओमान है। yemen के साथ जिबूती, इरिट्रिया और सोमालिया समुद्री सीमा साझा करते हैं। स्वेज नहर के खुलने के बाद से यूरोप और एशिया से समुद्री संपर्क के चलते लाल सागर की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई। इससे yemen की अहमियत बढ़ना स्वाभाविक ही था। सबसे बड़ा शहर सना देश की राजधानी है, जो कि ऐतिहासिक महत्व रखता है और देश का प्रमुख बंदरगाह और आर्थिक केंद्र अदन है। अब एक नजर डालते हैं yemen के राजनीतिक इतिहास पर। उन्नीस सौ बासठ तक yemen में राजतंत्रात्मक व्यवस्था थी, मतलब मोनार्की थी। उन्नीस सौ बासठ में ही yemen में सैन्य विद्रोह होता है। कहा यह जाता है कि इस सैन्य विद्रोह में जो भी सैन्य अफसर या सेना शामिल थी, उन्हें इजिप्ट या मिस्र में ट्रेनिंग मिली थी और यह ट्रेनिंग दी गई थी इजिप्ट के उस समय के शासक नासिर के द्वारा, क्योंकि 1960 के दशक में नासिरवाद और अरब बात मूवमेंट चल रहा था, जिन दोनों का एकमात्र उद्देश्य था संयुक्त अरब का निर्माण करना। और इसी का परिणाम था उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में yemen में सैन्य विद्रोह होना। और इस सैन्य विद्रोह के कारण yemen के उस समय के शासक मोहम्मद अल बादी को गद्दी से हटा दिया गया और यमन अरब रिपब्लिक का गठन किया गया। ठीक उसी समय एक और अवधारणा आई थी, वह अवधारणा थी यूनाइटेड अरब रिपब्लिक का निर्माण करना, जिसमें मिस्र, सीरिया और इराक शामिल था। और ये दोनों मतलब यमन अरब रिपब्लिक और यूनाइटेड अरब रिपब्लिक लंबे समय तक नहीं चल पाए, क्योंकि ठीक पांच साल के बाद मतलब कि उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में yemen में फिर गृह युद्ध प्रारंभ हुआ और इसके दो परिणाम सामने आए।
पहला परिणाम तो यह सामने आया कि लंबे समय तक दक्षिणी yemen पर नियंत्रण स्थापित कर रखने वाला ब्रिटिश उसे वहां से जाना पड़ा, और दूसरा परिणाम यह सामने आया कि उत्तरी yemen और दक्षिणी yemen में दो सरकारें सामने आई। उत्तरी yemen में जो सरकार आई उसका नाम था यमन अरब रिपब्लिक, और दक्षिणी yemen में जो सरकार आई उसका नाम था People's Democratic Republic of Yemen. लेकिन बात फिर यहीं पर नहीं रुकी। फिर पांचवें साल मतलब 1972 ईस्वी में और फिर उसके आगे 1976 ईस्वी में फिर गृह युद्ध प्रारंभ हुआ, और फिर 10 साल के बाद 1986 ईस्वी में फिर एक गृह युद्ध हुआ। मतलब लगातार तीन गृह युद्ध का सामना yemen को करना पड़ा। लेकिन 1986 के गृह युद्ध के बाद निगोशिएशंस प्रारंभ हुए और उसका परिणाम यह हुआ कि 1990 ईस्वी में yemen में दोनों सरकारों ने, मतलब उत्तर की यमन अरब रिपब्लिक और दक्षिण की People's Democratic Republic of Yemen, इन्होंने मिलकर एक कंबाइंड yemen गवर्नमेंट को फॉर्म किया, जिसमें अली अब्दुल्ला सालेह को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया, वहीं अली सलीम अल वैद को वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया। अली सलीम अल वैद ये दक्षिण yemen के People's Democratic Republic of Yemen उससे संबंधित थे। अब बात करते हैं हूतियों की। houthi जैदी शिया संप्रदाय का सबसे बड़ा आदिवासी संगठन है। ये yemen के उत्तर पश्चिम में स्थित सदा प्रांत से संबंधित है। इनकी आबादी yemen की कुल आबादी का 35% है। जैदियों ने उन्नीस सौ बासठ तक हजारों साल से yemen पर शासन किया। हाँ, ये सही है कि उन्नीस सौ बासठ के बाद से ये काफी कमजोर हो गए, लेकिन 1980 के दशक में उत्तरी yemen में सुन्नी इस्लाम की सलाफी विचारधारा के विस्तार के विरोध में इनका फिर उदय हुआ। यह इसलिए हुआ कि 2011 से पहले जब yemen में सुन्नी नेता अब्दुल्ला सालेह की सरकार थी, तब शियाओं के दमन की कई घटनाएं सामने आई थी। 2000 के दशक तक आते आते houthi विद्रोही सेना के रूप में बदल गई। 2004 से 2010 तक सालेह की सेना से 6 बार युद्ध किया। साल 2011 में अरब देशों सऊदी अरब, यूएई, बहरीन सहित अन्य के हस्तक्षेप के बाद यह युद्ध शांत हुआ। तानाशाह सालेह को देश की जनता के प्रदर्शनों के चलते पद छोड़ना पड़ा। इस दौरान मंसूर हादी yemen के नए राष्ट्रपति बने और यह घटना 2011 की है। लेकिन देश में जिहादी आतंकवादियों के बढ़ते हमले, दक्षिणी yemen में अलगाववादी आंदोलन, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी और सेना का पूर्व राष्ट्रपति सालेह को समर्थन हादी के लिए समस्या बना रहा। आखिर जब हूतियों को अपनी समस्याओं का हल होता नहीं दिखा तो उन्होंने हादी को भी सत्ता से बेदखल कर दिया और राजधानी सना को अपने कब्जे में ले लिया। शिया समुदाय से आने वाले हूतियों की yemen में इस बढ़ती ताकत से सुन्नी बहुल सऊदी अरब और यूएई में घबराहट बढ़ गई।
उन्होंने अमेरिका और ब्रिटेन की मदद से हूतियों के खिलाफ हवाई और जमीनी हमले करने शुरू कर दिए और सत्ता में बेदखल हुए हादी का समर्थन किया। इसका असर यह हुआ कि यमन अब युद्ध का मैदान बन चुका है। यहां सऊदी अरब, यूएई की सेनाओं का मुकाबला हूती विद्रोहियों से है। अब इन सबके बीच ईरान का नाम क्यों आता है? यह प्रश्न हमेशा सामने आया है। वह इसलिए क्योंकि ईरान पर हूतियों की मदद के आरोप लगते रहते हैं। बताया जाता है कि हूती विद्रोहियों को सीधे तौर पर ईरान का समर्थन हासिल है। आखिर ईरान हूतियों की मदद क्यों करता है? वह इसलिए क्योंकि ईरान शिया बहुल देश है और हूती मुस्लिम भी इसी समुदाय से आते हैं। इतना ही नहीं, ईरान का पहले ही सऊदी अरब और यूएई से लंबा विवाद रहा है। यही कारण है कि इन सारे प्रकरण में ईरान का नाम शामिल रहता है। इन सारी घटनाओं में यहां पर यह बात गौर करने लायक है कि यमन जो युद्ध का मैदान बन चुका है, उसमें सबसे ज्यादा दिक्कतें वहां के लोगों को है, वहां के आम लोगों को है, क्योंकि वहां मानवीय संकट चरम पर है। वहां के लोगों के समक्ष खाने की दिक्कतें हैं। तो इसका एक समाधान यह हो सकता है कि जो भी देश इन सारे प्रकरण में शामिल है वह एक मंच पर इकट्ठा हो और शांतिपूर्वक इसका समाधान हासिल करें। तो ये थी हाल ही में यूएई पर जो ड्रोन अटैक हुआ था उससे संबंधित घटना का विश्लेषण। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.